दुनिया रूस यूक्रेन युद्ध में और इजराइल हमास युद्ध में अटकी रही और वहीं दूसरी तरफ यूएन में एक बहुत बड़ा गेम हुआ और इस गेम के लिए कई सारे देश लगे हुए थे। रूस भी था, पर यहाँ पर भारत तो जीत गया, वो भी बम्पर तरीके से, पर रूस यहाँ हो गया बाहर। ग्रीस और तुर्की एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं, लेकिन उन्होंने भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा गेम किया। जानेंगे बहुत कुछ हुआ है यूएन में, जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पे एक वीडियो देख रहे हैं। इस वीडियो में दरअसल क्या दिखाया जा रहा है तो आपको बता दें, ये वीडियो मलेशिया के द्वारा रिलीज किया गया और मलेशिया दुनिया भर के देशों से कह रहा है आप हमें ही चुनना। और सिर्फ ऐसा हाल मलेशिया का ही नहीं, यहाँ पर देखिए यूएई भी ये भी कह रहा है कि आप हमें चुनना। और सऊदी अरब भी एक बड़ा सा ऑर्गेनाइज करता है रिसेप्शन और दुनिया भर के देशों को कहता है आप हमें चुनना। साउथ अफ्रीका भी ऐसा ही करता है। दुनिया भर के देश आखिर किस चीज के लिए भाग रहे थे तो एक चुनाव हो रहा था यूएन में और ये चुनाव था IMO का। यूएन का वो संगठन जो समुद्री विभाग देखता है, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन काउंसिल। अब ये कितना महत्वपूर्ण है इसको ऐसे समझिए, 175 सदस्य हैं इसमें और इसमें 40 ऐसे सदस्य होते हैं जो बोर्ड ऑफ मेंबर होते हैं, यानी कोई नियम बनाना हो, कानून बनाना हो, इन 40 सदस्यों की महत्वपूर्णता होती है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, 5 अक्टूबर की है और रूस ने IMO के ऊपर आरोप लगाया था, आपके ऊपर दबाव है और दबाव में आकर आप ऐसे काम करते हैं जो काम जो कुछ देशों को फायदा पहुंचाए। और इन्होंने अप्लाई किया, बहुत सारे देशों ने अप्लाई किया, भारत ने भी अप्लाई किया। 3 कैटेगरी के लिए अलग-अलग अप्लाई हुआ IMO काउंसिल कैंडिडेट बनने के लिए। पहली कैटेगरी ए, दूसरी कैटेगरी बी, तीसरी कैटेगरी सी। पहली में क्या है, इंटरनेशनल शिपिंग सर्विसेज देने वाले देश। तो यहाँ पर 10 देशों का था, यहाँ पर अप्लाई किया गया चाइना के द्वारा, ग्रीस के द्वारा, Italy, Japan, Norway, Panama, Republic of Korea, रूस भी यहाँ था, यूके और यूएस। एक दूसरी कैटेगरी थी बी कैटेगरी, जिसका काम है इंटरनेशनल सी बॉर्न ट्रेड और उसमें Australia, Brazil, Canada, France, Germany, Bharat, Netherland, Spain, Sweden, UAE. और जो इन दोनों में नहीं थे लेकिन इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन काउंसिल का सदस्य बनना चाहते थे, उसमें अप्लाई करने वाले में Bahamas, Bangladesh, Belgium, Chile, Cyprus, Denmark, Egypt, Finland, Indonesia, Jamaica, Kenya, Malaysia, Malta, Mexico, Morocco, Peru, Philippines, Poland, Qatar, Saudi Arabia, Singapore, South Africa, Thailand और तुर्की थे। ये इतने सारे देश यहाँ पे आपको देखने को मिले जिन्होंने अलग अलग कैटेगरी ए बी सी के लिए अप्लाई किया हुआ था। अब इतने सारे देशों में एक नाम आपको दिखा नहीं होगा और वो नाम कौन सा था? पाकिस्तान। यहाँ पे पाकिस्तान ने अप्लाई नहीं किया था। अब सबसे पहली बात, IMO काउंसिल के लिए इतना ज़्यादा उतावलापन कि हर देश कह रहा है मुझे चुन लेना, मुझे छोड़ना नहीं। आखिर ऐसी क्या खासियत है IMO में? तो आपको बता दें, IMO में सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसका जो परिषद होता है, ये परिषद कई तरह के चीज़ों को निर्धारित करता है। जैसे कि समंदर में कौन-कौन से नियम बनेंगे, समंदर के किन नियमों में बदलाव होगा, कोई देश अगर दोषी है तो उसे दोषी ठहराया जाएगा। बहुत सारी चीज़ें हैं जो IMO के अंतर्गत आती हैं। और आज की डेट में जब आप व्यापार करना चाह रहे हो, और जैसा कि आप देख रहे हो स्क्रीन पर, भारत की मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट ये सबमिट कर रही है। हाल ही में अक्टूबर में ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट की गई। ये क्यों किया जा रहा है? ये इसलिए किया जा रहा है ताकि भारत को समुद्री व्यापार मार्ग से जोड़ा जा सके, समुद्री व्यापार में भारत पीछे न रहे। अब यहाँ पर पहली बात कि जब ये इलेक्शन होने वाला था उसके पहले यूएन को संबोधित किया था जेलेंस्की ने। जेलेंस्की ने एक संबोधन दिया था और इस समय जेलेंस्की ने खूब बुराई करी थी रूस की और कहा था, देखो ब्लैक सी में जिस तरीके से रूस की नेवी ने कंट्रोल करना शुरू कर दिया, हमारे लिए ये सबसे बड़ा खतरा हो गया। ग्लोबल सिक्योरिटी, फूड की सिक्योरिटी, हर चीज़ों के लिए दिक्कत हो गई। हम ऐसे थे कि 6 मिलियन टन के कार्गो अफ्रीका, एशिया, यूरोप को ट्रांसफ़र करते थे, लेकिन यहाँ पर फ्रीडम ऑफ नेविगेशन रूस ने खत्म कर दिया। जेलेंस्की ने एक बड़ा लंबा चौड़ा भाषण दिया था और ठीक ये जेलेंस्की ने अक्टूबर महीने में दिया था। 1 दिसंबर को होने वाला था चुनाव। मतलब यहाँ जेलेंस्की पूरी तरीके से प्लान में थे कि इससे रूस को एंट्री नहीं लेने देना है, इस चुनाव के बाद रूस को यहाँ से बाहर करवा देना है। इसलिए जेलेंस्की ने पहले से ही प्लॉट बनाना शुरू कर दिया। जहाँ बाकी दुनिया के देश फेवर में बना रहे थे कि आप हमें वोट दो, वोट दो, वहीं जेलेंस्की यहाँ रूस के खिलाफ कर रहे थे काम। और आखिरकार रिजल्ट का डेट आया। पर आपको बता दें उससे पहले एक और खेल हुआ, ग्रीस और तुर्की, इनके बीच में कैसे रिश्ते हैं? तो इनके बीच में रिश्ते हैं जैसे भारत और पाकिस्तान के बीच में रिश्ते हैं। अब क्या कोई ऐसा मंच होगा जहां पहले से ही आपस में दोनों बात कर लें और कहें कि तुम मुझे सपोर्ट करना, मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा। अब ये सुनकर आपको एक बार को आश्चर्य होगा, लेकिन मेमो की इस खबर को देखिए, ग्रीस और तुर्की दोनों ने इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन में एक दूसरे की मदद की और कहा गया कि दोनों ने चुनाव में एक दूसरे के लिए वोट किया। तब ये कहा गया कि हम नया ईरा ला रहे हैं, नई सदी ला रहे हैं, हमारी दोस्ती। हालांकि इसका मतलब कहीं भी ये नहीं है कि दोनों दोस्त बन जाएंगे। आप देखना कुछ ही दिनों बाद फिर झगड़ा शुरू होगा, क्योंकि जहां जमीन का विवाद आता है वहां राजनीति इतनी जल्दी हल नहीं होती है। और यही सीन है ग्रीस और तुर्की के साथ। पर सवाल रहा कि आखिर रिजल्ट हुआ क्या, तो आपको बता दें रिजल्ट ये हुआ कि कैटेगरी ए में यानी कि शिपिंग सर्विस प्रोवाइड करने में China, Greece, Italy, Japan, Norway, Panama, Republic of Korea, UK, US ये सेलेक्ट हो गए, यानी कि ग्रीस ने बाजी मार ली। वहीं कैटेगरी बी में सी बोर्न ट्रेड में Australia, Brazil, Canada, France, Germany, Bharat, Kingdom of Netherland, Spain, Sweden, United Arab Emirates, इन्होंने बाजी मार ली। और कैटेगरी सी में इन दोनों में नहीं थे, लेकिन यहाँ पर एंट्री लेना चाहते थे Bahamas, Bangladesh, Chile, Cyprus, Denmark, Egypt, Finland, Indonesia, Jamaica, Kenya, Malaysia, Malta, Mexico, Morocco, Peru, Philippines, Qatar, Saudi Arab, Singapore और तुर्की ने बाजी मार ली। यानी तुर्की की भी एंट्री हो गई यहाँ पे और यहाँ पे ग्रीस की भी एंट्री हो गई। अब यहाँ पर सवाल हुआ भारत की एंट्री तो हुई, लेकिन भारत की बहुत ही दमदार तरीके से हुई। ऐसा क्यों कहा जा रहा है, तो आपको बता दें ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि जो वोटिंग हुआ ना, उस वोटिंग में पिछले साल भारत को मिला था 133, एकदम यूएई के बराबर। पर इस बार एक सौ सड़सठ देशों में से एक सौ सत्तावन देशों ने भारत के समर्थन में वोट किया। अब इससे आप समझ सकते हैं कि भारत की कितनी अच्छी यहाँ पर पकड़ बनी है कि इतने देशों को भारत ने अपनी कूटनीति के जरिए में इतनी बड़ी चीज के लिए मना लिया। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।